झारखंड में इस समय दूसरे चरण का चुनाव अब लगभग समाप्ति के कगार पर है और ऐसे में बीजेपी के सांसद आदित्य साहू हमारे साथ हैं। बीजेपी की संभावनाएँ क्या हैं? अब चुनाव का आज अंतिम दिन है और ऐसे में जो प्रत्याशी हैं उनके भाग्य का फैसला तो बंद हो ही जाएगा, साथ ही बीजेपी के भाग्य का भी फैसला बंद होने वाला है। ऐसे में खुद आदित्य साहू हमारे साथ हैं। आदित्य जी, क्या बीजेपी की संभावनाएँ हैं? आज तो बीजेपी की जो किस्मत है वो ईवीएम में मतदाताओं ने बंद कर दी है।
देखिए, झारखंड की जनता जानती है किसी राज्य का निर्माण भारतीय जनता पार्टी ने श्रद्धेय अटल जी ने करने का काम किया था और उनके जो सपने थे, जो सोच थे इस राज्य के प्रति, विगत पाँच वर्षों से जेएमएम कांग्रेस ने चकनाचूर करने का काम किया, उनके सपने को धूल दूषित करने का काम किया और जनता को तबाह करने का काम किया है। और झारखंड की जनता आज गुस्सा और आक्रोश में है और उनका गुस्सा और आक्रोश पहले फ़ेज़ के चुनाव में दिखा, दूसरा फ़ेज़ जो आज चल रहा है उसमें भी दिख रहा है। भारी भारी तादाद में लोग खड़े होकर के भारतीय जनता पार्टी एनडीए प्रत्याशी के पक्ष में मतदान करने का काम कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि रिकॉर्ड मतों से एनडीए से राज्य में जीतने वाली है, भारतीय जनता पार्टी जीतने वाली है और पूर्ण बहुमत की सरकार भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में बनेगी।
ये इसके दावे क्या हैं जो आप दावे कर रहे हैं, उसका आधार कुछ है कि बीजेपी इस बार सत्ता में आ रही है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो कहती है सो करती है और जिस प्रकार से 2019 के विधानसभा चुनाव के पूर्व जो जनता के बीच में जाके गला फाड़ फाड़ करके हेमंत सोरेन जी और कांग्रेसी जो वादा करने का काम किया था कि बच्चों को हम पाँच लाख नौकरी देंगे, नौकरी नहीं दे पाए तो एमए वालों को पाँच हज़ार, बी एम ए वालों को सात हज़ार, बी वालों को पाँच हज़ार, दो लाख रुपए तक का ऋण माफ़ करेंगे किसानों का, बिजली मुफ्त में देंगे, चूल्हा खर्चा देंगे, सारे वादे और घोषणा उनके खोखले साबित हुए हैं। और यहाँ तक सरकार बनने के बाद हेमंत जी ने कहा था कि एक लीटर पेट्रोल में हम पच्चीस रुपया सब्सिडी देने का काम करेंगे। पेट्रोल में एक नया पैसा सब्सिडी किसी को देने का काम नहीं किया। आज गांव के जनता, शहर के लोग काफ़ी गोलबंद है कि झूठ बोलने वाले हैं। दूसरी तरफ बेटी बहन की इज्जत का और आबरू के साथ खिलवाड़ किया गया। देश आज़ाद होने के बाद पहली बार ऐसी स्थिति आई है कि सात हज़ार पाँच सौ अधिक माता बहनों के साथ अन्याय और अत्याचार हुआ है। आदिवासी बेटी के छत्तीस छत्तीस टुकड़े कर दिए गए, बोरा में सील करके फेंक दिया गया, लेकिन कोई देखने वाला सुनने वाला नहीं है। जितने परीक्षाएं ली गई सारे परीक्षाओं के प्रश्न पत्र लीक किए गए और जब बच्चे जब जबरदस्ती जो दौड़ाने का काम किया गया, लगभग बीस बच्चों की जान चली गई, लेकिन सरकार का एक मंत्री या एक विधायक या सांसद उनके दरवाजे पर जाने का काम उचित नहीं समझा, जबकि भारतीय जनता पार्टी ने विपक्ष में रहते हुए उनके दरवाजे तक हमारे सभी नेता, वरिष्ठ नेता गए, माननीय मुख्यमंत्री लोग गए, केंद्रीय मंत्री लोग गए, एक एक लाख रुपया भारतीय जनता पार्टी ने पीड़ित परिवार के लोगों को देने का काम किया। तो इस प्रकार से चौतरफा झारखंड को बर्बाद करने का काम किया है। बाल बच्चों का भविष्य आज के दिन में असुरक्षित है, इसलिए युवा भी, महिला भी, बेटी भी, बेटा भी, किसान, गरीब, मजदूर, सारे लोग आज भारतीय जनता पार्टी के प्रति बहुत आशा भरी निगाह से देख रहे हैं और निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में इस राज्य में सरकार बनेगी और भी तेजी के साथ विकास की गंगा इस राज्य में बहेगी।
आदित्य जी, पिछली बार संथाल के इलाके में, कोल्हान के इलाके में बीजेपी का तो कोल्हान के इलाके में खाता तक नहीं खुला था, इस बार क्या उम्मीदें हैं? संथाल में आज चुनाव हो रहा है, ऐसे में क्या उम्मीदें दिख रही हैं आपको?
देखिए, मैं संथाल का प्रभारी था, चौदह विधानसभा का काम मैं देख रहा था। अब मुझे लगता है कि चौदह विधानसभा में कोई सीट नहीं लगता है कि हम हारेंगे। जिस प्रकार से वहाँ के लोगों का उत्साह चरम सीमा पे था और कार्यकर्ता भी काफ़ी उत्साहित थे कि इस बार बदला लेने का मौका मिला है, झारखंड को और कोल्हान को बर्बाद करने का काम किया है। संथाल भी हम गए, वहाँ भी हम लोगों ने देखा कि काफ़ी मतदाता और उस क्षेत्र की जनता उत्साहित थी और मुझे लगता है कि जो लोग सोच नहीं, सोचे नहीं होंगे उससे अधिक सीट भारतीय जनता पार्टी को एनडीए प्रत्याशी को मिलने वाला।
आपको चंपई सोरेन को पार्टी में लाने का कुछ फायदा मिल सका कोल्हान के इलाके में?
बहुत फायदा मिला। चंपई सोरेन जी एक जमीनी नेता हैं, वो चलते हैं तो उनके पीछे पीछे काफिला चलती है। चंपई सोरेन को जिस प्रकार से हेमंत सोरेन ने और कांग्रेस ने अपमानित करके कुर्सी से घसीट के उतारने का काम किया, इसका गुस्सा और आक्रोश कोल्हान, संथाल समेत पूरे झारखंड में देखने को मिला। क्योंकि झारखंड मुक्ति मोर्चा में यदि शिबू सोरेन जी के बाद तो दूसरी लाइन का कोई नेता था तो चंपई सोरेन जी थे, जो काफ़ी नीचे से संघर्ष करके यहाँ तक पहुँचे हैं। और वैसे नेता को कुर्सी से घसीट करके जैसे जेल से बाहर आते हैं हेमंत जी ने उतारने का काम किया, उससे झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता, आम जनता सहित सारे लोगों में चंपई सोरेन जी के प्रति सहानुभूति दिखा हम लोगों को, और इस सहानुभूति का फायदा आपको चुनाव में भी दिखा, रिजल्ट में भी दिखेगा।
ये थे आदित्य साहू जो बता रहे थे कि आने वाले विधानसभा चुनाव के परिणाम चौंकाने वाले होंगे, जहां संथाल और कोल्हान में इस बार बीजेपी का न केवल खाता खुलेगा बल्कि चौंकाने वाले परिणाम लेकर सामने आएंगे, जो बीजेपी को सरकार बनाने में काफ़ी सहयोगी होंगे। सहयोगी शिल्पी के साथ अशोक कुमार, mukhar samwad, कुचू और माझी।
मिनी लंदन मैकलुस्कीगंज प्रकृति की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार। आइए अपने यादगार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में। राजधानी रांची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन।
जब टूटती है आस, जब थकती है सांस, जब रूठते हैं अपने, मुंह मोड़ता है जमाना, जब अंगड़ाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिट निशान। देखिए मेरे साथ संघर्ष की दास्तां।